तकॉल नरेंद्र मोदी ने तीसरी बार पीम पत की शपतली, साथी मोदी काबिनेट में 30 केंद्रिय मंत्रियों समेथ 72 सांसदों ने भी शपतली मोदी की इस नई टीम के केंद्रिमन्ती, कीर्थिवधन सेंग और दो केंद्रि राज्यमंत्री, सतिष चंद्र दूबे और कमलेश पासवान से खास और एक्स्क्लूजव पाचीत की नीज़ 24 में गुणडा से पांच बार के सांसद किर्थिवर्जन सिंग को नरेंदमोदी सरकार में कैबनेट राजमंती का दरजा मिला है हमारे साथ खुद कृती वर्जन सिंग है सर सबसे पहले आपको बढ़ाई और क्या कहना चाहेंगे आप उत्तर प्रदेश और पूरे देश की जनता को देखें सबसे पहले मैं आदर्नी प्रहान मंती जी को और अपने भारती जनता पार्टी के शेश नितुत को मैं धन्वाद देना चाहता हूँ कि आपने इस निर्णाय के साथ साथ हमारे पूरे गुंडा वास्यों का सम्मान बढ़ाया है और उषके साथ-साथ एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी सोपी गई है जिसको मैं पूरा निष्ठा के साथ पूरा समर्पन के साथ पूरी मेहनत के साथ जो हमारे भारती अंता पार्टी का आदर्नी मोडी जी का जो विजिन है जो लक्श है जो देश है उस पे पूरी मेहनत के साथ हम लोग उस पे लगेंगे और जो दायत सौपा गया उसके साथ-साथ जो हमारे गुंडा का तमाम विकासकार है अभी उसको आगे तेजी से बढ़ाना है उसमें भी बहुत तेजी से हम लोग काम करना है इसी हम लोग के लिए पांच साल ये समय मिला है कि किस तरह इसको सारे कारियों को पूरा किया जाए और किस तरह अपने छेट की जनता है अपने देश की जनता है इसके सामने इसको आगे बढ़ाने के लिए जो राश को आगे बढ़ाने के लिए जो मानी मोदी ये कदम रख रहे हैं उसमें हम लोग साथ उनके लगें गोंडा से आप पांच बार सांसद रह चुके हैं और इससे पहले आपके पिताजी भी सांसद रह चुके हैं अपने पर दोग यह गैए यह तो कोई मेहनत पर है और पूरी मेहनत की आएगी की ज़्यादा जो लोगें आपक्षा हैं और गोंडा को खास करके लेकर तो इसको तो हम लोग पूरी मेहनत से कामकरने कोशिश करेंगे यह तो हम लोग की मेहनत पर है देखे बिना कोई मंती पद होते हुए भी यह हमारे पार्टी की देन है हमारे पार्टी की सोच है हमारे मानी मुकमती जी की मानी प्रहान मंती की जो सोच रही है उसके चलते हुए हम लोग गुंडा में बहुत सारा काम करा ले गए बहुत सारा क कोशिश रहती है कि छेत का विकास हो उसके आथ हम लोग भी महनत करेंगे तो ज़रूर है कुछ ना कुछ तो आगया हम लोगो अच्छी सवलता विकास में मिले ही मिलने है छुनाओ के दोना या निरीटिव सेट करने की कोशिश की गयी कि छठीय समाज मुदी की सरकार से नाराज है इसे आप कैसे दूर करेंगे देखे वो नरीटिव खतम हो चुका है ना छठीय समाज पूरी तरह से सारा समाज मुदी जी के साथ खड़ा हुए आज हम लोगों की तीसी बार आदनीम प्रधानमंतीज ने शपत लिया है इस देश के प्रधानमंतीपत का बीजेपी की तीसी बार सरकार बनने ही तो नारेटिव कहां रह गया है नारेटिव तो केवल एक है कि किसने क्या किया है अपने कारकाल में हम लोगों ने 50-100 साल का कारकाल हम लोगों के सामने है हमारी देश के सामने है और उसके साथ 10 साल का कारकाल आदनी नरेन मुदी जी का और बीजी पी का देश के सामने है उसका तुलना करने में कोई बहुत मुश्किल बात नहीं है और तुलना में जो इतने सालों में काम नहीं है और दस साल में आदरनी प्रहाम अंतीजी ने देश के लिए करके दिखा दिया है तो नरेटिव तो अब विकास का है नरेटिव, देश को आगे ले जाने का है नरेटिव, हमारे भारत देश को पूरे दुनिया में जिसता से हम लोगों की GDP की ग्रोह थे, जिसता से हमारी एकोनोमी ग्रोह हो रही है, तो पहले सान कहां किस सान पे थे हम लोगों कितना आगे ब कुछ अगर कमिया रही है तो इतना मुझे को पूरा विश्वास अपने शीष नेटित्र में कि इस कम्यों को देखते वे इसका मन्थन करते वे भारतियनता पार्टी और मजबूत आगे साबित होगी और मजबूती के साथ हम लोग देश का नेटित्र करेंगे इसमें कोई दो मिल जाए जिसमें उसके साथ साथ मैं गुंडा का भी विकास कराने में और तीजी से हो जाए तो बहुत अच्छा रहेगा हम लोगों के बास देखे जिम्मेदारी तो देश की है जनता की है और पूरे यह तो कैबिनेट बर्थ कैबिनेट मंत्राल है लेकिन से साथ जिन लो सांसत महोदे बैठे में जिने कि नेजमोदी सरकार में मंत्री का दर्जा मिला है और हम चाहेंगे कि गुंडा सहीत उत्तर प्रदेश और पूरे देश का विकास अच्छे तरीके से हो कैब आपर संद रफीक के सात्रमन कुमार दिल्ली निउस 24